60-60 साल पुरानी दुकानों को तोड़ा गया, हमारे व्यापारियों को बेघर कर दिया गया, बेरोजगार कर दिया गया। व्यापारियों का 2 जून की रोटी का संकट उनके सामने आ गया है। उनको बच्चों की फीस देने तक उनके पास नहीं है।
क्षेत्रीय विधायक कुंभकर्ण की निंद्रा सो रहे हैं। यहाँ के लोगों ने दो दो बार उनको असेंबली में भेजने का काम किया और मैं चाहता हूं कि उनको आना चाहिए, लोगों का दर्द समझना चाहिए और ये विधानसभा स्तर का मामला है।
उत्तराखंड में आज फिर से धामी सरकार का bulldozer चला है, लेकिन आज जो एक्शन हुआ वो न तो किसी अवैध मज़ार पर हुआ, न ही किसी अवैध मस्जिद पर। आज उत्तराखंड सरकार का bulldozer Tihri जिले में करीब 60 वर्षों से चली आ रही दुकानों पर चला है, जिसके बाद स्थानीय व्यापारियों में आक्रोश है और वह सरकार की नीतियों का विरोध कर रहे हैं और जमकर नारेबाजी कर रहे हैं।
निर्माण विभाग और तहसील प्रशासन के द्वारा जिस तरह से बाजार पर अतिक्रमण हटाओ अभियान के तहत 60-60 साल पुरानी दुकानों को तोड़ा गया, हमारे व्यापारियों को बेघर कर दिया गया, बेरोजगार कर दिया गया। व्यापारियों का 2 जून की रोटी का संकट उनके सामने आ गया है। उनको बच्चों की फीस देने तक उनके पास नहीं है। ऐसे समय पर व्यापारी बहुत उत्तेजित है, आत्मदाह करने के लिए तैयार था। उनका जो गुस्सा है उस गुस्से को वो करने के लिए हमने आज बाजार बंद का अभियान किया और बाजार बंद रखा। व्यापारी आप देख सकते हैं भारी आक्रोशित है और होना वाजिब है, क्योंकि रोजी रोटी का संकट है, बेरोजगारी का संकट है, पलायन सबसे बड़ी मार तो पलायन की हो रही है और उसके बावजूद भी व्यापारियों पर इतना क्रूर व्यवहार किया जाता है कि उनकी दुकानें तोड़ दी जाती है, पूरी पूरी दुकानें तोड़ दी, 60 साल पुराना रोजगार उनसे छिन गया। इस आक्रोश में व्यापारी भारी आक्रोश में, भारी गुस्से में है और इसी के उसमें हमने आज बाजार बंद का अभियान रखा है।
उत्तराखंड सरकार के प्रशासन ने यह कार्रवाई Tihri जिले के घनसाली बाजार में की है। यहां प्रशासन ने जब अतिक्रमण हटाने पर एक्शन लिया तो कई व्यापारियों की पूरी की पूरी दुकानें तोड़ दी गईं। अतिक्रमण पर प्रशासन की इस कार्रवाई के बाद यहां करीब 800 दुकानें बंद रही, जिसके बाद व्यापारियों ने चेतावनी दी है कि ये दुकानें तब तक बंद रहेंगी जब तक व्यापारियों के पक्ष में कोई ठोस कदम नहीं उठाया जाता।
छोटे व्यापारी और उद्यमियों को दमनकारी नीति के तहत भाजपा की सरकार उनके व्यवसायों को तोड़ने का काम कर रही है, तो व्यापारी निश्चित रूप से आंदोलित होगा और कांग्रेस इसमें पूरा समर्थन व्यापारियों के साथ है। इसके लिए हमें भूख हड़ताल करना पड़े, धरना प्रदर्शन करना पड़े, सरकार के खिलाफ हम करेंगे। और निश्चित रूप से यदि सरकार में बैठे हुए लोग, माननीय मुख्यमंत्री जी तक हम इस बात को कहना चाहते हैं कि आप इसमें अध्यादेश लाने का काम करें। हमने उत्तराखंड राज्य इसलिए नहीं मांगा था और ये uttarakhand के परिवृत्त गांधी इंद्रमणि बडोनी जी की धरती है और इस धरती में हमारे लोगों को आप बेघर कर रहे हैं तो ये असहनीय है।
व्यापारियों की दुकानों पर चले bulldozer के बाद स्थानीय विधायक पर जमकर आरोप लग रहे हैं। व्यापारी बीजेपी विधायक पर आरोप लगा रहे हैं कि वो इस मुश्किल समय में उनके साथ नहीं खड़े हैं, जबकि इस इलाके के लोगों ने उन्हें दो बार भारी बहुमत से जीत दिलाकर विधानसभा भेजा था। वहीं कांग्रेस नेताओं ने कहा कि भाजपा सरकार की दमनकारी नीति छोटे व्यापारियों का प्रतिष्ठान तोड़कर उन्हें बेरोजगार करने के काम कर रही है। uttarakhand Tak के लिए Tihri से कृष्ण गोविंद कंसवाल की रिपोर्ट।